दोस्तों इस डिस्कस करने वाले हैं Sharjah C B F S T twenty series का आज का दिन का पहला मुकाबला के बारे में, जो खेला जाएगा Karwan striker versus Karwan Bulls के बीच में, यानी K S versus K A B के बीच में। अब यहाँ पे दोनों टीम ना देखो कि देखो के बी की जो टीम है इनका तीन मुकाबला कंप्लीट हुआ था और एक वाला मुकाबला नो रिजल्ट रहा था। तीन में से दो जीता है, एक हारा है। इनके जो ओपनर देखोगे फहाद नवाज है, ठीक है, और लवप्रीत है जो कि अच्छा खासा बैट्समैन है। बाकी मिडिल ऑर्डर कुछ खास है नहीं, ठीक है, इनका मतलब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम ये भी नहीं है, ठीक है। बट जो सामने एक टीम है और के एस का टीम है यानी कारवान स्ट्राइकर्स की जो टीम्स है, इनकी टीम ने ऑलरेडी चार में से एक ही मुकाबला विन करे है। इनकी टीम ने भी तीन मुकाबले हारे। बट इनके और जो टीम का देखोगे ना, आर्यन लकार, अमीर हमजा, फयाज अहमद, अली खान, मतलब देखो स्टार्टिंग में जो ओपनिंग कर रहा है वो भी स्ट्रॉन्ग है, प्लस मिडिल ऑर्डर में जो खेल रहा है वो भी स्ट्रॉन्ग है। ओवरऑल टीम इनकी बढ़िया टीम है, तो इसी को फेवर करते हुए अपने टीम को क्रिएट करेंगे भाई। वो हर एक पहले के बारे में बताऊंगा, कन्फर्म बैटिंग ऑर्डर बताने की कोशिश करूंगा, क्या बैटिंग ऑर्डर चेंज हो सकता है ना उस पर भी हम बात करेंगे। तो बस आपको वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है, वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। सबसे पहले भाइयों, अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। अगर लिंक नहीं काम करेगा तो फिर टेलीग्राम ऐप को ओपन करके आप सर्च भी कर सकते हो, at the rate expert one zero two. यहाँ पे इक्यानवे सौ प्लस सब्सक्राइबर आपको दिखेगा, ये हमारा रियल चैनल भी है और आपको यहीं पे क्लिक करके जुड़ना भी है। बहुत शानदार मुकाबले जा रहे हैं, जितने भी हमने मुकाबले कल तक कवर किए ना, पूरे पूरे अच्छा खासा विनिंग चल रहा है, ठीक है। तो आ जाओ टेलीग्राम पे। वेन्यू जो रहेगा सेम रहेगा, शारजा क्रिकेट स्टेडियम शारजा में। गाइस एक तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट है क्योंकि अच्छा खासा स्कोर एक सौ चालीस से एक सौ साठ के बीच में स्कोरिंग आपको बिल्कुल भी देखने को मिलेगा। ऊपर से जो फर्स्ट में बैटिंग कर रहा टीम उस उसको एडवांटेज मिल रहा है, ठीक है। अभी तक बीस मुकाबले कंप्लीट हुआ है, बैटिंग फर्स्ट बारह, बैटिंग सेकंड छः और दो मुकाबले इनका नो रिजल्ट रहा है। मतलब जो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग कर रहा है टीम ना, उसको थोड़ा ज़्यादा एडवांटेज मिल रहा है as compare to second inning में, सेकंड इनिंग से, ठीक है। पहले बात करें कारवान बल्स की, जो इनके ओपनर है फहाद नवाज है, इनके साथ आएंगे अशवंत वलथापा। बात करेंगे फहाद नवाज की, जो कि कैप्टन कैप्टनसी करा के देगा, राइट राइट में बैटिंग कराता है, स्लो लेफ्ट में बॉलर है। पहले वाला मुकाबला देखोगे तीन रन करे थे, वहाँ पे बॉलिंग नहीं डाली थी, बट लास्ट के दो मुकाबले से बॉलिंग करा रहा है। देखो बैटिंग से उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना आप समझ रहे हो, हालांकि एक वाला मुकाबला में इन्होंने इकहत्तर रन भी करे थे। देखो अगर इनका ज़्यादा मतलब बॉलर खेलते हैं ना, ठीक है, अगर इनके ज़्यादा बॉलर खेलते हैं तो मेरे को लग रहा है कि ज़्यादा बॉलिंग भी नहीं करनी चाहिए। लोग इनको कैप्टन करेंगे, लेकिन आप थोड़ा सा रिस्क लेकर इनको एज अ प्लेयर पिक करके चलेंगे। देखो प्लेयर तो पिक करना ही करना है, लेकिन लोग इनको कैप्टन कर रहे हैं। आप इनको सिर्फ प्लेयर पिक करोगे, कैप्टन वाइस कैप्टन से नहीं दोगे तो भी आप एक अच्छा खासा विनिंग कर सकते हो। अशवंत वाला थापा, जिन्होंने पहले वाला मुकाबला नहीं खेला था, सेकंड वाला मुकाबला बहुत ज़्यादा नीचे आया था, जहाँ पे सिर्फ फील्डिंग कराई थी। लास्ट में टीम इनको ओपन करवाया गया, फिर से चौदह रन करे थे। देखो गाइस प्लेयर ओवरऑल बढ़िया ही है, एक सौ अस्सी एक सौ अस्सी मैच में इकतीस सौ प्लस रन है, सत्ताईस कवरेज से। तो मेरे को क्या लग रहा है यहाँ पे थोड़ा फिर से नीचे खेलेगा, क्योंकि लवप्रीत बाजवा ओपनिंग करेगा फहाद नवाज के साथ। ये आपको बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा देखने को मिलेगा। लवप्रीत बाजवा विकेट कीपिंग करा के देगा आपको, विकेट कीपर सेक्शन में अवेलेबल भी है।
यहाँ पे देखोगे छियासठ not out, यहाँ पे तीस रन, यहाँ पे तैंतीस रन, बहुत ही गजब का टच में है भाइयों। आपने स्मॉल लीग की टीम में विकेट कीपर सेक्शन से इनके साथ आना। उनके बाद आएंगे यहाँ से वकास जट, जो कि पहले वाला मुकाबले में वन डाउन खेला था, जहाँ पे अश्वंत नीचे खेले थे, ठीक है। अगर लवप्रीत बाजवा यहाँ पे फहद नवाज ओपनिंग करता है ना, तो फिर वन डाउन आएंगे वकास और अश्वंत बहुत ज़्यादा नीचे जाएगा, ठीक है। अगर वन डाउन वकास खेलता है तो फिर आपके लिए डिफरेंट हो सकता है भाइयों। बीस सौ बाईस रन करा है, एक सौ बेरासी में से में चौबीस सौ प्लस रन है। हालांकि ज़्यादा बैटिंग से अच्छा खासा नहीं है, लेकिन अपने करियर में बॉलिंग भी कराइए, क्योंकि एक सौ एक विकेट निकाले तो भाई बॉलिंग करने का भी क्षमता है, ठीक है, लेकिन नहीं करा रहा है तो हम नहीं पिक करेंगे। उनके बाद आएंगे आर्न फर्नांडिस, जो स्टार्टिंग तो नहीं खेला था, लास्ट मुकाबला खेला था, ट्वेंटी फाइव रन करे थे। आप इनका टी टेन का भी देखोगे उतना अच्छा खासा नहीं, मतलब एवरेज रहेगा, थोड़ा नीचे खेलेगा। तो आप मिडिल ऑर्डर से लेना चाहते हो वकास और अहान में से आप किसी एक के साथ चले जाना। मोहम्मद फराजुद्दीन जो कि पहले वाला मुकाबला नहीं खेला था, सेकंड वाला मुकाबला में छः विकेट निकाला, लास्ट मुकाबला में एक विकेट निकाला, कंप्लीट आपको चार ओवर डाल के देगा। जो छः विकेट निकाला था ना वहाँ पे बंदा डेथ में आया था, ठीक है, बट लास्ट के वाला मैच में मिडिल ओवर में अपने पूरे कोटे करवा लिए थे भाई। वो प्लेयर बढ़िया है, कंप्लीट कोटे के चार डालेगा, आप लग सकते हो। तैमूर मलिक जो कि ऊपर भी खेला है एक वाला मुकाबला में, बाकी मोस्ट ऑफ the time नीचे ही खेलेगा, ठीक है। और मेरे को लगता है कि ग्रैंड लीग ही पिक रहना चाहिए आपके लिए, उतना अच्छा खासा प्लेयर बिल्कुल नहीं है। मोहम्मद इस्माइल खान पहले वाला मुकाबला पाँच रन जीरो विकेट चार ओवर डाल के, लास्ट मुकाबला बीस not out एक विकेट तीन ओवर डाल के लास्ट में आके हिटिंग करने का क्षमता है, क्योंकि ओवरऑल करियर में इन्होंने बीस मैच में तीन सौ ग्यारह रन करे चौबीस कवरेज से, ठीक है। तो बॉलिंग से भी बढ़िया है, बैटिंग से भी बढ़िया है, कोटे का तीन से चार ओवर डालेगा ही डालेगा, आप ले सकते हो। उमैद रहमान को मैं बिल्कुल भी नहीं लूँगा, हालांकि एक वाला मुकाबला दो विकेट निकाला था, बट मैं इनकी बताऊँ एक चीज़ है ना, अगर दो से तीन ओवर डालता है तो दो ओवर अपने स्टार्टिंग में ही डाल लेता है। अगर आपको पता होगा कि भाई स्टार्टिंग में जो सामने वाला टीम से ओपनिंग करता है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो मेरे को नहीं लग रहा कि विकेट मिलेगा भाई, वो मैं बिल्कुल भी नहीं ले रहा, आप ले सकते हो और आपको लगता है कि भाई स्टार्टिंग में विकेट गिरेंगे तो। उनके बाद आएंगे इरफान मकसूद, जो कि लास्ट मुकाबला खेला था और ये बंदना स्टार्टिंग में भी डाले थे। उमैद रहमान और इरफान मकसूद मिल करके डाला था स्टार्टिंग में, इनको एक विकेट मिला था। सतहत्तर मैच में अट्ठासी विकेट है, ज़्यादा विकेट टेकर बॉलर नहीं है। कार्तिक मयप्पन पहले वाला मुकाबला में तीन विकेट एक विकेट और लास्ट मुकाबला दो विकेट दो विकेट निकाला था। अपने कोटे का दो ओवर दो ओवर मिडिल ऑर्डर में, मिडिल ओवर में और दो ओवर अपने कोटे का डेथ में डालेगा अठारहवां और बीसवां, इसलिए इनको बार बार विकेट मिलता है भाई, तो आपने इनको पिक करके चलना है। अब आपने इस टीम से फहद नवाज, लवप्रीत बाजवा, देखो आपने डिसाइड करना भाइयों कि वकास और इनमें से आप किसके साथ आएंगे भाइयों। अगर आपको लेना है तो दोनों में से किसी को ले सकते हो, नहीं तो दोनों को इग्नोर कर सकते हो। मोहम्मद फराजुद्दीन को लूँगा मैं स्मॉल लीग की टीम में, मोहम्मद इस्माइल खान को लूँगा और यहाँ पे लूँगा कार्तिक को, ठीक है। और आपको लेना है रिस्क तो उमैद में और मकसूद में से किसी के साथ ग्रैंड लीग की टीम में जाइएगा। उमैद रहमान, इरफान मकसूद आपको दो दो बार स्टार्टिंग में डाले थे, डेथ में फहाद नवाज डाले थे, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन के बड़ी अफसर रहेगा भाइयों, और मयप्पन डाले थे। उनके बाद ना जो भी बेंच पर बैठा है प्लेयर्स, हमने सबका नाम लिखा प्लस स्टार्ट भी लिखा है भाइयों, इनमें से भी कोई खेलेगा उनका आपको स्टार्ट मिल जाएगा टेलीग्राम पर। तो सबसे पहले भाइयों टेलीग्राम ज्वाइन करना बनता है।
अब यहाँ से बात करें जो सामने की टीम है वो है कारवान स्ट्राइकर्स की टीम से, यानी के एस के जो टीम है, इनकी टीम ने चार खेले, आपको पता होगा कि चार में से एक ही मुकाबला हारा है, बट इनकी टीम बढ़िया टीम से है क्योंकि इनका बैटिंग लाइनअप देखोगे बढ़िया है। इनके जो ओपनर है कन्फर्म ओपनिंग करा के देगा आर्यन लाकारा, इनके साथ आएंगे अमीर हमजा। लाकारा ने ओपनिंग करा था, राइट हैंड कराता है, स्लो लेफ्ट हैंड बॉलर है। हालांकि देखो कि दो ही मुकाबले विकेट मिले है, बाकी सभी मुकाबले में बॉलिंग तो करा रहा है, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन के बहुत ही बेहतरीन अफसर रहेगा भाई, ये बहुत ही क्लास का प्लेयर है, आपको स्पिन बॉलिंग भी करा कर देगा प्लस ओपनिंग भी कराएगा, तो कैप्टन वाइस कैप्टन से आंख बंद करके दे सकते हो। अमीर हमजा ने लास्ट मुकाबला बहुत जल्दी आउट हुआ था, लेकिन हल्के मत लेना, बॉलर ये भी बढ़िया है। पहले वाला मुकाबले में संतावन सॉरी पहले वाला मुकाबला में सात संतावन छब्बीस और चार, मतलब दो मुकाबले में चला है, दो मुकाबले में स्ट्रगल किया है। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो वहाँ पर छोड़िएगा, स्मॉल लीग की टीम में पिक करके चलेंगे। फयाज अहमद को लास्ट मुकाबला बैटिंग में वन डाउन मिला था, नहीं तो मोस्ट प्रोबली ये ना नीचे खेलता है, मतलब वन डाउन आएगा अली खान, उसके बाद मोहम्मद उस्मान, तो फिर फयाज अहमद आएगा। लेकिन मोहम्मद उस्मान ने बहुत ज़्यादा नीचे आया था लास्ट मुकाबले में। देखो मैं आपको बताता हूँ एक चीज़, देखो ये दोनों को ही ओपनिंग करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर में आपको चेंज क्या देखने को मिलेगा, अगर अली खान वन डाउन खेलता है, ठीक है, तो अच्छा खासा रहेगा। मोहम्मद उस्मान मेरे को लगता है कि वन डाउन खेल सकता है, क्योंकि इन दोनों से बेटर प्लेयर मोहम्मद उस्मान है, ठीक है। लास्ट में बहुत तगड़ा टीम भी करवाई थी, तो देखेंगे कि भाई देखो अली खान को पिक करेंगे ही करेंगे, चाहे ये नीचे खेले चाहे ऊपर खेले, इनको पिक करेंगे। बट आपको डिसाइड करना है कि फयाज अहमद और उस्मान में सब किसके साथ जाइएगा अगर आप एक्स्ट्रा बैट्समैन को ले रहे हो तो, ठीक है। फुरखान खलील ने विकेट कीपिंग करा के देगा भाई, और आने वाला टीम से विकेट कीपर सेकंड से ऑलरेडी पिक कर लिए बंदे को, इन्होंने सात रन करे थे, ग्रैंड लीग के ही पिक रहेगा अगेन। कासिम दाऊद को हमने पिक करा था भाई, इनका बहुत ही कम सिलेक्शन था लास्ट वाला मैच में, इन्होंने इकतीस not out भी करे थे, दो विकेट भी निकाला था कंप्लीट चार ओवर डाल के। और आपने स्मॉल लीग की टीम में डायरेक्टली पिक करके चलेगा, क्योंकि जब भी करता है ना दो ओवर डेथ में ज़रूर डालेगा, इसलिए इनको बार बार विकेट मिलता है। तारिक महमूद ने डाले थे और दो चार विकेट, चार ओवर दो विकेट निकाले थे, यहाँ पर भी दो विकेट निकाले थे। प्लेयर है भी बंद, बंद बढ़िया है, एक सौ उन्यासी मैच में दो सौ छब्बीस विकेट है, प्लस बैटिंग से भी रन करे है। उनके बाद आएंगे मोहम्मद तैमूर, जिन्होंने एक विकेट निकाले थे, यहाँ पर भी एक विकेट निकाले थे। उनके बाद आते अहमद शफीक ने अच्छे खासे विकेट निकाले थे भाइयों, यहाँ पे दो विकेट, यहाँ पे एक विकेट, एक विकेट कंप्लीट चार ओवर डालेगा। इकबाल को लास्ट में बॉलिंग नहीं मिला था भाइयों, पता नहीं क्यों नहीं मिला था, वो तो मेरे को नहीं पता, बट इनको बिल्कुल भी मैं नहीं मिला था। और अब मैं आपको चीज़ बताऊँ, देखो लास्ट जो नाइट हुआ था ना मैच, उसमें बहुत ज़्यादा कम स्कोर ही बना था गेम में, ठीक है, ठीक है। आर्यन लकारा अमीर हमजा को अगले पिक करेंगे, अली खान को पिक करेंगे, फयाज और उस्मान में से किसी एक के साथ जाइएगा। अगर आपको लगता है कि फिर से फयाज अहमद वन डाउन खेलता है तो आप इनको छूट लीजिएगा, इन दोनों को पिक कर लीजिएगा, ठीक है। उनके बाद फुरखान खलील जो कि ग्रैंड लीग पिक रहेगा, कासिम दाऊद को पिक करेंगे, तारिक महमूद रहेगा। और आपको तीसरा प्लेयर लेना चाहते हो तो इन दोनों में से किसी एक के साथ चले जाइएगा, ठीक है। उनके बाद मोहम्मद तैमूर, अहमद शफीक, कासिफ दाऊद जो स्टार्टिंग में डाले थे, प्लस दो बार मोहम्मद तैमूर और दो बार कासिफ दाऊद डाले थे। देखिए यहाँ पे मोहम्मद तैमूर अच्छा खासा इंपॉर्टेंस पिक रहेगा, क्योंकि कासिफ दाऊद और मोहम्मद तैमूर ने मिलकर के डेथ में डाला था। डेथ डेथ प्लेयर को लेना चाहिए भाइयों, क्योंकि डेथ में ज़्यादातर विकेट गिरते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में सॉरी वेस्ट में जो भी बैठा है प्लस हमने सबका नाम लिखा, सबका स्टार्ट लिखा भाई, वो इनमें से भी कोई खेलेगा आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पर। तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना बनता है।
विकेट कीपर सेक्शन में लव अप्रीत बाजवा है, यहाँ पे फुरकान खलील है और वाल थापा है। वाल थापा ने थोड़ा ऊपर खेला था, ओपनिंग करा था भाई, फिर से ओपनिंग करता ग्रैंड लीग पे रहेगा। खलील तो मोस्ट प्रोबेबली नीचे ही खेलेगा। मैं जाऊँगा यहाँ पे लवप्रीत बाजवा या फिर लवप्रीत सिंह को कह सकते हो, ठीक है। उनके बाद आएंगे ऐसे बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में अली खान को डायरेक्टली पिक करेंगे। उस्मान ने अच्छा खासा करे थे भाई, लेकिन ध्यान रहे कि थोड़ा नीचे आए थे, ठीक है। मैं यहाँ पे पिक करूँगा फयाज अहमद को। बाकी वकास जाट भी बढ़िया प्लेयर है और यहाँ पे एस अहमद कुछ खास है नहीं, मोहम्मद उस्मान के साथ ही जाना पड़ेगा, ठीक है। फराजुद्दीन को मैं स्मॉल की टीम में लूँगा, ठीक है। आपने एक चीज़ चेंज करना, फयाज अहमद और उस्मान में किसी एक के साथ चले जाइएगा। वकास जाट बढ़िया प्लेयर है भाइयों, ध्यान रख के बिल्कुल भी इन पर चलिएगा ग्रैंड लीग की टीम में। ये रहा वकास जाट, ठीक है। उनके बाद आएंगे बॉलिंग सेक्शन में आर्यन लकारा को पिक करेंगे, अमीर हमजा को पिक करेंगे, कासिफ दाऊद रहेगा और यहाँ पे फहद नवाज रहेगा, ठीक है। अमीर हमजा का जगह पे मैं लूँगा तैमूर महमूद को, ठीक है। तैमूर महमूद ने अच्छा खासा बॉलिंग करा रहे हैं और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ वही है कि ये डेथ में डाल रहा है, ठीक है। एम तैमूर भी अच्छा खासा प्लेयर है भाइयों, ये भी खेलते हैं, तो आप एक चीज़ और रिस्क ले सकते हो भाइयों, क्योंकि बहुत सारे मुकाबले में ना ये फहाद नवा फहाद नवाज बॉलिंग भी नहीं करवाई है, ठीक है, मतलब बॉलिंग ज़्यादा नहीं करवाता, हालांकि लास्ट के दो मुकाबले से बॉलिंग करा रहे हैं, तो ग्रैंडली खेल रहे भाइयों। फहाद नवाज के जगह पे तैमूर को लीजिएगा स्मॉल की टीम में, बहुत ही बढ़िया विनिंग करोगे अगर चल गया तो, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में मैं यपन को पिक करेंगे स्मॉल की टीम में। उनके बाद यहाँ पे पिक करना है, इकबाल ने बॉलिंग नहीं कराई थी, उमेद रहमान बॉलिंग भी कर रहा है तो स्टार्टिंग में डाल रहा है, ठीक है, तो इनको भी स्मॉल लीग की टीम में हम छोड़ेंगे। तो राजा की फुला खान को डायरेक्टली पिक करेंगे स्मॉल लीग की टीम में। उनके बाद उमेद रहमान ना भाई स्टार्टिंग में डालता है, इसलिए मैं इनको विकेट मतलब पिक नहीं कर रहा है। इरफान मकसूद को भी डायरेक्टली पिक करके चलेंगे। और उनके बाद ये मेरा रहा कंप्लीट डेमो टीर टीम। आर्यन लाकर मेरा कैप्टन रहेगा, फहद नवाज मेरा वीसी रहेगा। कंप्लीट डेमो टीम है, कासिफ दाऊद को कैप्टन वाइस कैप्टन से कर सकते हो, ठीक है। तो कंप्लीट डेमो टीम है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कर देना। Best of luck, good bye.